जय हिंद। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे channel UG and PG classes channel पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Geography का one liner question answer. ठीक है फ्रेंड, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका Part 1 और Part 2 अपलोड किए जा चुके हैं, उसका व्यूज़ आप लोग बहुत बढ़िया दिए, उस पर प्यार लाइक सब्सक्राइब ठीक है उस पर, ठीक है। और अभी हम लोग पार्ट नंबर 3 देखने वाले हैं, ठीक है। इससे पहले ना History का भी मैराथन क्लास अपलोड हो चुके हैं और GK GS का भी सीक्वेंस के अनुसार Question answer अपलोड किए जा चुके हैं पार्ट वाइज। ठीक है फ्रेंड, अभी हम लोग देखने वाले हैं ये Geography का पार्ट नंबर 3 है। इससे अगर फर्स्ट सेकंड आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखेंगे, ओके। और ये पार्ट नंबर 3 अभी हम लोग देखने वाले हैं one liner. चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत और चीन की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करने वाले भारत के राज्य कौन से हैं? देखिए फ्रेंड, ये ऑप्शनल है, ये ऑप्शन है इसमें सिर्फ इस क्वेश्चन में है, ठीक है। तो इसमें ये बताएंगे ना कि भारत और चीन की सीमा कौन कौन, मतलब इसमें से कौन राज्य ऐसा है जो भारत और चीन के साथ सीमा साझा नहीं करता है। कहने का अर्थ यह है कि सीमा चीन के साथ ये सीमा स्पर्श नहीं करता है, इसका राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश, ये चार ऑप्शन है आपके पास। तो अरुणाचल प्रदेश भी करता है, हिमाचल प्रदेश भी करता है, उत्तराखंड भी करता है, लेकिन उत्तर प्रदेश नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन के लिए ये करेक्ट आंसर हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश नहीं करता है। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट है यहाँ पर भारत के किस स्थान को मरुस्थल की राजधानी कहा जाता है? तो फ्रेंड, भारत के ना जैसलमेर को मरुस्थल की राजधानी कहा जाता है, जैसलमेर को मरुस्थल की राजधानी कहा जाता है। एक चीज़ और है, भारत में सबसे बड़ी मरुस्थल कौन सा है? तो यह है थार मरुस्थल, और ये भी जो है ना थार मरुस्थल इसी वाले राजस्थान वाले इलाके में ही है, ठीक है, राजस्थान में ही थार मरुस्थल। ये क्वेश्चन याद रखिएगा कि भारत की मरुस्थल कौन है, मतलब सबसे बड़ी मरुस्थल कौन है, तो थार मरुस्थल है। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद है अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के बीच कौन सा पठार है? तो अरावली पर्वत और विंध्य श्रृंखलाओं के जो पर्वत है उसके बीच मालवा का पठार है, ठीक है, मालवा का पठार है। नेक्स्ट, अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की मुख्य विशिष्टता क्या है? तो ये सभी द्वीप जो है ना प्रवाल के उद्गम है, प्रवाल से बने हुए हैं, ठीक है, प्रवाल से बने हुए द्वीप हैं ये सब। नेक्स्ट है फ्रेंड, दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी है, ठीक है, अन्नामलाई पर्वत पे है अनाईमुड़ी। नेक्स्ट है फ्रेंड, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग किस भाषा, मतलब इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? यानी कि जो भारत है ना, भारत के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग किस भाषा में किया गया था सबसे पहले? तो ग्रीक भाषा में किया गया था फ्रेंड, ठीक है, ग्रीक भाषा में सबसे पहले भारत के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट है, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पर स्थित है? तो इतना इसमें दो दो क्वेश्चन है फ्रेंड कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है उसका राजधानी कहाँ है? तो पहला चीज़ तो पोर्ट ब्लेयर है, पोर्ट ब्लेयर, लेकिन ये किस द्वीप पर स्थित है? तो ये दक्षिण अंडमान पर स्थित है, ठीक है, दक्षिण अंडमान पर स्थित है। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? तो सिक्किम और पश्चिम बंगाल सात बहनों का भाग नहीं है फ्रेंड, ठीक है, सात बहनों का भाग नहीं है। बाकी जो ईस्टर्न स्टेट है ना भारत के, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल, अरुणाचल प्रदेश है, मिजोरम है, मणिपुर है, मेघालय है, असम है, त्रिपुरा है, ठीक है, ये सात हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर, इसमें असम भी है, असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड और मिजोरम, ठीक है, ये सात हैं इसमें टोटल। इसके बाद है फ्रेंड यहाँ पर कौन सी महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो भागों में बांटता है? तो तेईस डिग्री तीन मिनट, ये जो है ना ये महत्वपूर्ण स्थान उत्तर, उत्तर में है, नॉर्दर्न में, हेमिस्फीयर में, वो भारत को बांटता है, ठीक है, दो भागों में बांटता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है उत्तर भारत के उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहते हैं? जो उत्तर भारत के जो हिमालयी क्षेत्र जो है, उप हिमालय क्षेत्र, उसके जो सहारे फैले हुए मैदान है उसको क्या कहते हैं? उसको भावर कहते हैं। नेक्स्ट, कोरी निवेशिका कहाँ स्थित है? तो कोरी निवेशिका कच्छ का रण में स्थित है। भारत का नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्य के साथ सीमाओं को स्पर्श करती है? तो ये उत्तर प्रदेश ही है ना, जो कि सबसे अधिक राज्य के सीमाओं को स्पर्श करती है, ठीक। नेक्स्ट है, मैकान का पर्वत भारत के किस राज्य में है? तो मैकान पठार जो है, मैकान पठार वो भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद है, छोटा नागपुर का पठार या छोटा नागपुर किसका नाम है? तो छोटा नागपुर है डियर, वो रांची का पठार का नाम है छोटा नागपुर, ठीक है, छोटा नागपुर रांची के पठार का नाम है। नेक्स्ट है, इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से कितनी दूर है? तो इंदिरा पॉइंट आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है भूमध्य रेखा से। आखिर भूमध्य रेखा कौन सा है वो समझिए, जो पृथ्वी को ना दो भागों में बांटता है, पृथ्वी को दो भागों में बांटता है, इसे हम लोग जीरो डिग्री बोलते हैं, इक्वेटर, ठीक है, इक्वेटर भी बोलते हैं, या फिर, या फिर इसे भूमध्य रेखा भी बोलते हैं। ये जो है ना, ये पृथ्वी को दो भागों में बांटता है भूमध्य रेखा, और पूरे गोलार्ध को। और इंदिरा पॉइंट जो है ना, इंदिरा पॉइंट इधर इंडिया में इंदिरा पॉइंट, ये इससे कितना दूर है भूमध्य रेखा से? तो मात्र अट्ठा आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी है, ठीक है, आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी है। इसके बाद है, भारत के कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमाओं का साझा करता है? तो ये उत्तर प्रदेश है फ्रेंड, जो कि सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा को अपना साझा करता है, अपना सीमा को स्पर्श करता है, ठीक है। उस इस क्वेश्चन में था कि स्पर्श करता है, उस क्वेश्चन में था सीमा साझा करता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, कि भारत का कौन सा राज्य है जो कि सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा को स्पर्श करता है, तो उत्तर प्रदेश है। या भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्यों की सीमाओं के, मतलब कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है, तो ये उत्तर प्रदेश सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। नेक्स्ट है, भूमध्य रेखा से भारत की दक्षिणी छोर कितनी दूरी है? तो भूमध्य रेखा से जो है ना भारत के दक्षिणी छोर आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूरी है। यही क्वेश्चन दूसरे डिजाइन सुपर में पूछा गया था कि भूमध्य रेखा को और इंदिरा पॉइंट के बीच की दूरी कितना है, तो आठ सौ छिहत्तर। लेकिन पूछा गया कि भारत की दक्षिणी छोर यहाँ पूछ दिया है, तो दक्षिणी छोर कौन है, अभी तुरंत आपको बताया गया है, इंदिरा पॉइंट, ठीक है।
और ये इंदिरा पॉइंट यानी दक्षिणी छोर की दूरी कितना है? तो ये आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी है। नेक्स्ट है, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो स्थल सीमा की लंबाई टोटली पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है फ्रेंड। पूरे स्थल सीमा की बात कर रहे हैं, पूरे स्थल सीमा की बात, ठीक है। अगर हम इंडिया बना दूं तो इस इंडिया, पूरे इंडिया के स्थल सीमा की बात कर रहे हैं, इधर तो स्पेस ही कम है, ठीक है, पूरे स्थल सीमा की बात कर रहे हैं तो ये पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। नेक्स्ट है, मुख्य भूमि यानी भारत की मुख्य भूमि की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो मुख्य भूमि मेन लैंड जो भारत का है ना, वो ये वाला यहाँ गुजरात से लेकर के और इधर वेस्ट बंगाल तक, ठीक है, ये कितना है? तो इसका जो लंबाई है ये टोटल है सोलह इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है फ्रेंड, एक सौ साठ इकसठ सौ किलोमीटर। नेक्स्ट है, भारत की कुल तटरेखा की लंबाई द्वीपों यानी द्वीप समूह सहित कितना है? तो अब देखिए कुल तटरेखा बता रहे हैं हम, द्वीप समूह सहित, जैसे यहाँ पर अगर हम गुजरात की बात करें, गुजरात से लेकर के इधर जितना भी मेरा द्वीप है, ठीक है, इधर जो भी इधर द्वीप है अंडमान निकोबार वगैरह, इस सब मिला के कितना है? तो सब मिला के पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। नेक्स्ट है, मैकान का पठार किस राज्य में स्थित है? तो भारत के छत्तीसगढ़ में मैकान का पठार स्थित है। नेक्स्ट है फ्रेंड, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वत पहाड़ियों पर्वत व पहाड़ियों का विस्तार है? तो फ्रेंड 28.8% भाग पर इसका विस्तार है, पर्वत पहाड़ियों का विस्तार है। नेक्स्ट है, संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? तो संपूर्ण भारत के ना चौवालीस परसेंट पर मैदानी विस्तार है। नेक्स्ट है, भारत में समुद्र तटरेखा वाले राज्य की संख्या कितनी है? तो यह नौ है फ्रेंड। भारत में समुद्र तटरेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो ये नौ है। अब नौ कौन कौन से है वो देख लीजिए, ठीक है। ये जो है अब देख सकते हैं, ये मैं मैप बना दे रहा हूँ, ये देखिए, तो कौन है पहला? गुजरात, ठीक है, गुजरात, फिर महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा और इधर से केरल, ठीक है। और इधर कौन कौन सा है? इधर है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और फिर एक पश्चिम बंगाल। ये है फ्रेंड, ये है आपका गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और ओडिशा और पश्चिम बंगाल। ये नौ राज्य हैं, इनके साथ भारत का सीमा साझा होता है, ठीक है। मतलब समुद्री तट के वाले राज्य हैं जिनको समुद्र से सीमा को साझा करते हैं, ठीक है। इसके बाद है, प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारत किस द्वीप का अंग था? तो प्राचीन भारतीय द्वीप के अनुसार ना, जो प्राचीन भारतीय मान्यता है, भौगोलिक मान्यता, ज्योग्राफिकल कंडीशन, उसके अनुसार भारत जम्बू द्वीप का वो था, अंग था, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद है, भारतीय मानक समय रेखा या समय कितने डिग्री देशांतर पर आधारित है? तो ये बयासी डिग्री छत्तीस मिनट पूर्व देशांतर पर आधारित है, ठीक है। 82 degree 36 minute eastern लॉन्गिट्यूड लाइन पर है, ठीक है, ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड, पूर्व देशांतर। नेक्स्ट है, आदम का पुल किन दो देशों के मध्य है? तो बैरन और नारकोंडम के बीच है, बैरम और नारकोंडम के बीच है आदम का पुल। नेक्स्ट है फ्रेंड, हैदराबाद का जुड़वा नगर कौन सा है? तो यह है सिकंदराबाद। नेक्स्ट, थार भूमि कहाँ स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है थार भूमि। नेक्स्ट है फ्रेंड, गुलाबों का शहर, यह है जयपुर। और आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो आलू अनुसंधान केंद्र शिमला में है फ्रेंड। इसके बाद है उत्तर भारत की चाय की राजधानी किसे कहते हैं? तो यह है पालमपुर को कहते हैं। उत्तर भारत की चाय की राजधानी पालमपुर को कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका कंप्लीट होता है, लेकिन ये ध्यान रखिए कि इंफॉर्मेशन यहाँ पे भी है आपके लिए। तो पहला चीज़ इसमें है कि thank you, thank you very very thank you for watching this channel, okay. और इसका जो ऑल पार्ट है ना, ऑल पार्ट का लिंक जरूर आप देखेंगे, उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों में मिल जाएंगे आपको, ठीक है। one liner है, बिल्कुल बेस्ट तरीके से अटेंड किया हुआ है, ठीक है फ्रेंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।